Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ एक डेजर्ट की रेसिपी। और जो ये डेजर्ट हम बनाएँगे, ये घर के जो अवेलेबल सामान होते हैं उसी से बनाएँगे। अक्सर होता है कि हमारे घर में मिठाइयाँ आती हैं और वो अक्सर बच जाती हैं, तो कोई खाने को भी तैयार नहीं होता है। जैसे यहाँ पर ये देखिए, मेरे पास कुछ बूंदी के लड्डू हैं। तो इस तरह से कुछ भी मिठाई हो, आप इसकी जगह पे बेसन का लड्डू हो या आपके पास कुछ खोए की मिठाई हो, तो कुछ भी वो यूज़ करके आप इस डेजर्ट को तैयार कर सकते हैं। तो शुरुआत कर रहे हैं हम। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ली है ये डाइजेस्टिव बिस्किट। तो यहाँ पर हम डाइजेस्टिव बिस्किट लेंगे। आ, कितनी लेंगे ये मैं आपको बता देती हूँ। इसको मैं एक ग्राइंडर में डाल रही हूँ। लगभग 10 से 12 बिस्किट्स आप ले लें और इसे अब हम पीस के बिल्कुल एक फाइन पाउडर तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरह से पीस के मैंने इसका बारीक पाउडर बना लिया है। इसे हम एक बोल में निकाल लेंगे। इसमें ऐड कर रही हूँ बटर। इसे मैंने हल्का सा मेल्ट कर लिया है माइक्रोवेव में। तो इस तरह से मेल्ट किया हुआ बटर हम इसमें डालेंगे, लगभग फोर टीस्पून। ये नॉर्मल सॉल्टेड बटर है फ्रेंड्स। और जो ये हमने बिस्किट का क्रम बनाया है, इसमें इस बटर को अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से मिक्स हो चुका है और इस तरह से ये देखिए बाइंडिंग होने लगेगी हल्की हल्की इसमें। तो बेस हमारा तैयार हो चुका है। आइए अब बाकी की तैयारी करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है लगभग 250 ग्राम दही यानी कर्ड। और जो ये दही है इसे मैंने तीन घंटे पहले एक स्ट्रेनर में डाल के रख दिया था ताकि जो उसका एक्स्ट्रा मॉइस्चर है, जितना भी पानी है वो उसमें से निकल जाए। और आपको इसीलिए ये इतना थिक दिख रहा है, बिना पानी का दिख रहा है। तो इसी तरह से आप भी एक स्ट्रेनर में डाल के रख दें, नीचे कुछ भी बर्तन रख दें, सारा पानी उसमें से छन के नीचे आ जाएगा और आपको इस तरह का ये थिक कर्ड मिल जाएगा। दूसरा फ़ायदा ये होता है कि इसकी जितनी भी खटास होती है दही की, वो इसमें से निकल जाती है। तो इस कर्ड को आ, हम एक स्मूथ टेक्सचर देना है हमें। तो इस तरह से एक आ, मिक्सी के ग्राइंडर में वापस उसी वाले पॉट में डाल रही हूँ। साथ ही कर्ड की जो सारनेस है यानी खट्टापन है उसे कम करने के लिए मैं इसमें देखिए एक बड़ा चम्मच डाल रही हूँ घर की मलाई। अगर आपके पास क्रीम है तो आप क्रीम का यूज़ भी कर सकते हैं। ये ताज़ी मलाई है।
फ्रेंड्स, इसमें पानी निकल जाने से काफ़ी हद तक इसकी खटास निकल जाती है, पर अक्सर देखा गया है कि दही को अगर हम किसी डेजर्ट में डालते हैं, अगर थोड़ी भी सारनेस आ जाती है तो वो डेजर्ट का उतना मज़ा नहीं होता। तो इसीलिए उस सारनेस को काटने के लिए हमने इसमें वन टेबल स्पून डाली है मलाई। दही के साथ हम इसमें ऐड करने वाले हैं वन टेबल स्पून पिसी हुई शुगर यानी चीनी, घर में ही मैंने पीसी हुई है और इसकी मिठास आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसे भी हम मिक्सी में एक बार चर्न कर लेंगे और बहुत ज़्यादा नहीं फेंटेंगे क्योंकि हमने मलाई डाली हुई है। अगर हम ज़्यादा फेंटेंगे तो उससे घी निकल सकता है। तो बस इसको पल्स मोड पे दो से तीन बार इसको हम घुमा लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसे मैंने मुश्किल से टेन सेकेंड घुमाया है, दस सेकेंड भी नहीं घुमाया है और इसका स्मूथ टेक्सचर बिल्कुल हो चुका है। तो आइए अब हम अपना डेजर्ट असेंबल करते हैं। डेजर्ट असेंबल करने के लिए आप या तो ये इस तरह से शॉर्ट्स जो आते हैं ग्लासेस, आप इनका यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप थोड़ा सा बड़े में सर्व करना चाहते हैं तो आप नॉर्मल ग्लास भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप एक साथ पूरा डेजर्ट बना के रखना चाहते हैं बोल में तो आप उसमें भी असेंबल कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। मैं आपको दोनों तरह से करके दिखा देती हूँ। सबसे पहले हमने जो ये बिस्किट का मिक्सचर तैयार किया था उसकी लेयर लगाएंगे। तो देखिए इस तरह से हम इसमें छोटे वाले जो मेरे शॉर्ट्स हैं इसमें मैंने ये देखिए वन एंड हाफ टी स्पून के आसपास ये बिस्किट का मिक्सचर डाला है और इसको इस तरह से देखिए अच्छे से प्रेस करना है। ये देखिए इस तरह से आप प्रेस करेंगे क्योंकि इसमें हमने बटर ऐड किया हुआ है तो बहुत अच्छे से ये सेट हो जाएगा। ये देखिए ये सेट हो गया है। तो सारे ग्लासेस मैं इसी तरह से सेट कर लूँगी। तो ये देखिए ये मैंने बहुत अच्छे से सेट कर लिया है और ये देखिए ये इस तरह से इवनली इसमें स्प्रेड हो गया है। यहाँ पे लिए है मैंने ये बारीक कटे हुए नट्स, इसमें आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने काजू, बादाम और अखरोट सबको मिक्स करके काटा हुआ है। और इस तरह से एक लेयर हल्की सी इसकी देंगे क्रंच के लिए। अब हमने जो ये कर्ड तैयार किया था दोस्तों, हम इसे डालेंगे। तो ये डालते समय आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल आराम से डालें, इसके साइड्स बिल्कुल आपके एजेस जो हैं ग्लास के वो ख़राब नहीं होने चाहिए। तो इस तरह से आप बीच में इसको पोर करें, ये देखिए, और इस तरह से इसकी एक लेयर देंगे। तो ये देखिए ये मैंने फिल कर लिए हैं। इसमें अभी मैंने ऊपर थोड़ा सा स्पेस रहने दिया है। अब हम वापस से ड्राई फ्रूट की एक लेयर देंगे।
अगर आप ड्राई फ्रूट्स नहीं डालना चाहते हैं तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं एक छोटा सा टिप देना चाहूँगी, जो लोग डाइट पर हैं वो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आ, उसमें क्या चेंजेस करने हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। जब हमने बिस्किट में बटर डाला था तो आप चाहें तो वो बटर अवॉइड कर सकते हैं, आप सिर्फ बिस्किट का क्रम्बल यूज़ कर सकते हैं। और दूसरा जो मैंने कर्ड में चीनी यानी शुगर का यूज़ किया था, आप शुगर की जगह पर हनी का यूज़ करें और फिर आप डाइट पर हों, आप आराम से ये डेजर्ट का डेजर्ट को एंजॉय कर सकते हैं। और लास्ट में ये देखिए, ये मेरे पास हैं कुछ बूंदी के लड्डू, इनका मैंने क्रम्बल कर लिया है। इसको मैंने हल्का सा 10 मिनट 10 सेकंड के लिए मैंने माइक्रोवेव में रखा था और जब वो थोड़े से सॉफ्ट हो गए तो उसे मैंने हाथों से क्रश कर लिया है, क्रम्बल कर दिया है। और अब हम इसकी एक लेयर देंगे, इसको हल्का सा इस तरह से फ्लैट करते हुए रखेंगे। लास्ट में हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स स्प्रिंकल कर देते हैं। तो देखिए कितनी झटपट से तैयार हो गया हमारा डेजर्ट, जो हमने बनाया है अपनी बची हुई मिठाई का यूज़ करके। लास्ट में हम इसे डेकोरेट कर रहे हैं। देखिए ये मेरे पास कुछ चॉकलेट बिस्किट्स हैं जिन्हें मैंने हाफ में कट कर लिया है और इस तरह से हम इसे सिंपल, कुछ ज़्यादा नहीं करने की ज़रूरत है क्योंकि ये खाने में बहुत टेस्टी है और झटपट से तैयार हो जाता है और बच्चे भी बना सकते हैं, ऐसी रेसिपी है। तो देखिए फ्रेंड्स, झटपट से तैयार है हमारा डेजर्ट और आप इसे एंजॉय करें। इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख लें ताकि ये थोड़ा सा सेट हो जाए और उसके बाद इसका इसको रेसिपी पसंद आई हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ में दिए हुए बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। बहुत जल्द फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।